हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट Yusuf Jacks. अभी आप जैसा कि नॉच एनिमेशन देख सकते हैं हमारे OnePlus Nord के ऊपर, जो कि वाइल चार्जिंग स्क्रीन के ऊपर जो है आपको अवेलेबल दिख रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन लॉक होने के बावजूद भी आपको ये अवेलेबल दिख रहा है। तो इस तरह की नॉच एनिमेशन कैसे इनेबल कर सकते हैं आप अपने OnePlus Nord में, इस वीडियो में आज हम लोग यही चीज जानेंगे। तो यार यहाँ पर आ, तो यहाँ पर भाई ये नोटिफिकेशन जो है, मतलब एनिमेशन जो है नोटिफिकेशन का काम करेगी, ना सिर्फ चार्जिंग के टाइम बल्कि हर टाइम जब आप फोन यूज करोगे कई सारी चीजों पे काम करेगी। एपीके की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो यार ये वो एप्लीकेशन है, मैंने खोल लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक और जो है हमें यहाँ पे एनिमेशन स्टाइल देखने को मिलती है। तो कैसे इन सब चीजों को चालू करना है, बहुत ही ध्यान से वीडियो देखना, मैं पूरा बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको मेन सेटिंग्स पे जाना है, ठीक है। मेन सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको यहाँ पे इंडिपेंडेंट लाइट कंट्रोल को ऑन कर लेना है, आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन एक्सेस को ऑन कर लेना है, और यहाँ पे आप जो सब सेटिंग्स देख रहे हो मैंने जो ऑन कर रखी है उनको ऑन करना है और सेव कर देना है, ठीक है। इसके बाद ये एक दो परमिशन मांगेगा, इसको वो सारे परमिशंस आप दे देना, ठीक है। सेकंड स्टेप आपको क्या करना है, ऐप सेटिंग में जाना है, यहाँ पे आके क्लिक करना है when notification receive, ठीक है। तो ऑलवेज पे क्लिक कर देना यहाँ थर्ड ऑप्शन पे। उसके बाद जो है इसके अंदर आपको और क्या करना है कि वाइल चार्जिंग अगर आप चाहते हैं, जैसे कि मैंने ऑन कर रखा था, मैंने आपको शुरू में दिखाया था, आप यहां से जो है कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर जो है आप म्यूजिक प्ले करने टाइम, लाइव वॉलपेपर के टाइम, कॉलिंग के टाइम, हेडफोन्स के टाइम या अदर और भी कई सारी चीजों के टाइम जो है अपने इस नोटिफिकेशन को इनेबल कर सकते हैं। नॉच नोटिफिकेशन को कैसे कर सकते हैं वो मैंने दिखा दिया। उसके बाद आपको इसको सेव कर देना है, ठीक है। ये हर बार जो है आप जब भी इसकी सेटिंग को कस्टमाइज करोगे तो आपको जो है सेव करना होगा, ठीक है। ये चीज आपको एकदम याद रखना है। इसके बाद आपका लाइटनिंग सेटिंग का ऑप्शन आ जाता है। तो यहां पर जो है असली चीज है, वैसे उससे पहले मैं आपको दिखा दूं, यहां पर आपको दो तीन चीजें जो है बहुत ही ध्यान से करनी है। जैसे कि सबसे पहला यहां पे आपको ऑप्शन मिल जाता है एडजस्ट मैनुअल का, ठीक है। और यहाँ पे मैनुअल आपका क्या रहेगा, बत्तीस बत्तीस रहेगा, ये आपको ध्यान में रखना है। एज थिकनेस जो है आप पांच रख लेना, ठीक है, यहाँ पर। उसके बाद इनेबल नॉच सपोर्ट में एडजस्ट मैनुअल पे क्लिक करना है और यहाँ पे नॉच टाइप में आपको अदर्स चूज कर लेना है, ठीक है। इसके अलावा नॉच की जो विथ होगी वो होगी आपकी यहाँ पर 197। उसके बाद नॉच की हाइट जो होगी वो होगी 70, कर्व रेडियस जो है वो होगा 30 और टॉप सेट ओ जो है वो 39 होगा। और ये जो है ये हिस्सा लेफ्ट पे क्लिक रहेगा यहाँ।
और ये जो लास्ट वाला ऑप्शन है ये 58 पे रहेगा, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। और यहाँ पे करना है क्लिक अराउंड नॉच ओनली पर, ठीक है। यहाँ से आप चेंजेस ले सकते हो, जो चाहे चूज कर लो। जैसे यहाँ पर मेरा एक अभी ऊपर देख रहे हो आप, इसको हम इसको चेंज कर सकते हैं, इसकी एनिमेशन को इस तरीके से। यहाँ पे जैसे कि ये एक एक करके जो है चेंज हो रहा है अलग अलग स्टाइल में, ठीक है। तो ये आप जो है यहाँ से कर सकते हो। यहाँ से आप कलर चूज कर सकते हो, कौन से कलर का आपको जो है एनिमेशन इनेबल रखना है। यहाँ पे आपको बहुत सारे कलर्स जो है देखने को मिल जाएंगे, जैसा कि आप देख सकते हो। मैं इसमें से रेनबो वाले कलर को यूज कर रहा हूँ। और भी जो है यहाँ पे ऑप्शंस आप देख लो, जो मैंने इनेबल कर रखे हैं वही आपको करना है। उसके बाद आपको सिंपली सेव बटन पे क्लिक कर देना है एंड then हो गया। अब जैसे ही आपका फेसबुक, व्हाट्सएप किसी भी चीज से नोटिफिकेशन आएगा वो आपको यहाँ से देखने को मिलेगा, चाहे फोन लॉक रहे या अनलॉक रहे। इसके बाद अगर आपको अपने फोन के लिए टेम्पर्ड ग्लास लेना हो या कैमरा ग्लास लेना हो, पीछे की स्किन लेनी हो या एक ये स्टाइलिश कवर लेना हो, वैसे अभी मैंने इस कवर की वीडियो बनाई नहीं है, कल बनाऊंगा मैं भी। कुछ भी लेना हो डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, आप जाके परचेस कर सकते हो। ये जो एप्लीकेशन मैंने दिखाया इसको डाउनलोड करने की भी लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप जाके डाउनलोड कर सकते हो। इस वीडियो में बस इतना ही, मैं मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a great day. नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपसे कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो पाए।